सांसर जी आप जो हैं बदाईयों से चली गई और चर्चा होने लगी कि मैं पूरी से लड़ेंगी बदाईयों से चली गई ये कैसे कह सकते हैं जब हम बदाईयों में हर वक्त उफलब्ध हैं तो चली गई क्या होता है, टिकट ना मिलने का मतलब ये बिलकुल नहीं है कि आप उस जगों को छोड़ दें, बदाईूं हमारा परिवार था है और रहेगा, एक बेटी की तरह बदाईूं के परिवार जनों की हमने सेवा की है, और उस सेवा को मैं आजीवन उसी तरह से देखे, राजनीती में हमें लगता है, आज के दौर में हमारे जैसा इस पस्ट नेता आपको अभी तक नहीं दिखा होगा, अगर हमने किसी चीज को कहा कि ये संगमित्रा मोर्या कह रही हैं, तो संगमित्रा मोर्या उससे पल्टी नहीं है, और संगमित्रा मोर्या तो खुल कर जो करती हैं करती हैं यह पता नहीं किस मूड में कह रहे हैं हमें नहीं पता है यहां पर हमारा भाई चुनाव लड़ा है तो निश्चित तोर पर हम अपने भाई के साथ पहले दिन से आखरी दिन तक हैं और रहेंगे अब पताजी आगर पताजी आगे आपकी यहां चुनाव लड़ाने तो आप उधर लड़ाएंगी भाईस्पा को और तो देखे दोनों लोगों की पारटियां अलग हैं मैं जिस पार्टी में हूँ मैं उस पार्टी की बात कर रही हूँ मैं अपनी पार्टी के साथ हूँ हमारी पार्टी से हमारे बड़े भाई को टिकट मिला है बदाईयों लोक सभा में तो मैं उसके साथ हूँ और मैं उसी को चुनाव लडा रही हूँ लडाऊंगी आपकी तस्वीर बैरल हुई थी मन्से रोते हुए तमाम सुरुकिया उसने बटोरी और पिता जी का आपकी रेक्षन आया कि ये संगत्रा मौरिया जी इतनी कमजोर होंगी पता नहीं आखिर उनको बेटी कहलाने का भी अड़िकार नहीं हमने अभी आपसे पहले ही बोला कि बदाईउं हमारा परिवार है और उसका जीता जाकता उदारन आप सभी मीडिया के बंधू हैं कोरोना काल जब घर से किसी को घर में कोरोना हो जा रहा था बाप बेटे तक को नहीं छूरा था उस वक्ष संगमित्रा मौरिया एक बेटी और बेहन होने का पूरा फर्ज निभाया एक एक कोरोना मरीज से वो ब्यक्तिकत जा करके मिली है पिपी किट पहन करके तो वो हमारा दिल का लगाओ है अगर हमने कहा कि हम सांसत नहीं बेटी और बहन बन कर सेवा करेंगे तो उसी तरह हमने सेवा की और अगर उस सेवा को देखते हुए कोई भावपल आता है कुछ होत है तो हमें लगता है कि उसको इतना ज्यादा हाइलाइट नहीं करना होता है और बहिलाएं तो वैसे भी भावख होती है और उनमें भावनात्मक कभी ऐसी चीज़ें आ जाती है तो अभाविक साथ है इस पस्ट एक दम जवाब हमेशा कहने जी बचाव करती है अपने पिता सोच करके उन्होंने बयान दिया मैं उस पर कोई टिपड़ी नहीं करूंगी लेकिन मैं हमेशा कहती हूं राजनीती अपनी जगे है परिवार अपनी जगे है और दोनों को मैं ले करके चल रही हूं और जब तक जीवित हूं तब तक ले करके चलूंगी रिस्तों को कोई ख अगर आपके सवाल के हिसाब से जबाब दूं तो मुझे लगता है हमारे पार्टी का सीर्स नेतित्व सक्ति यानि मात्री शक्ति पर विस्वास रखती है और उसी सक्ति पर विस्वास रख करके 2019 में बदाईउं हमें भेजा था आशिरवात दे करके और बदाईउं में कमल खिला और अगर ऐसा निर्ने जैसा आपने सवाल में बोला ऐसा निर्ने सीर्स नेतित्व का हो तो निश्चित तोर पर वो भी सक्ती पर विश्वास होगा और मैंपूरी में भी कमल खिलेगा